हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है विंडो 11 में Network Adapter Missing है तो इसको कैसे फिक्स करते हैं वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। आपको क्या करना है, स्टार्ट पे राइट क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको सेटिंग दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब मान लीजिए यदि आपके केस में सिस्टम टैब सेलेक्ट नहीं होगा तो आपको क्या करना है, यहाँ पे सिस्टम पे क्लिक करके आपको सिस्टम वाला टैब सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद आपके केस में भी इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे स्कोर डन करना है। स्कोर डन करने के बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा ट्रबल शूट, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा अदर ट्रबल शूट, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे स्कोर डन करना है। स्कोर डन करने के बाद यहाँ पे अदर के नीचे आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा नेटवर्क एडेप्टर। इसके आगे आप देखेंगे तो यहाँ पे रन दिख जाएगा। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे रन पे क्लिक कर देना है। रन पे क्लिक करते हैं इस तरह से ये नेटवर्क एडेप्टर का जो भी प्रॉब्लम होगा उसको स्कैन करना शुरू कर देगा। स्कैन करने के बाद जो भी आइडेंटिफाई करेगा, जो भी प्रॉब्लम वो सर्च कर सकता है, यहाँ पे सर्च करके आपको दिखा दे देगा। यदि आपके केस में प्रॉब्लम नहीं होगा तो यहाँ पे नहीं दिखाई देगा। यदि आपके केस में प्रॉब्लम आ जाता है यहाँ पे दिख जाएगा, उसको आप नेक्स्ट करके उस प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लोज कर देना है। इसके बाद इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर देना है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको सीएमडी टाइप कर देना है। टाइप करते हैं यहाँ पे आपको कमांड प्रॉम्प्ट दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे रन एडमिनिस्ट्रेटर दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। यदि आपके केस में भी इस तरह से विंडो ओपन होता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे यस पे क्लिक कर देना है। यस पे क्लिक करते हैं कमांड प्रॉम्प्ट ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे टाइप कर देना है आईपी कॉन्फ़िग। इस तरह से जैसा मैं टाइप कर रहा हूँ इस तरह से टाइप कर लीजिएगा आईपी कॉन्फ़िग। इसके बाद आपको स्पेस देना है, इसके बाद बैक स्लैश देना है, इसके बाद flush F L U S H D N S D N S इस तरह से टाइप कीजिएगा जैसा मैंने टाइप किया है, एज I T type कर लीजिएगा। इसके बाद आपको यहाँ पे इंटर कर देना है। इंटर करते हैं ये कमांड रन हो जाएगा। रन होने के बाद यहाँ पे सक्सेसफुल लिखा हुआ आ जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे टाइप कर देना है एन ई टी एस एच, इस तरह से टाइप कीजिएगा। इसके बाद आपको स्पेस देना है। इसके बाद win W I N S O C K इस तरह से टाइप कर लीजिएगा। इसके बाद आपको स्पेस देना है। इसके बाद यहाँ पे रीसेट इस तरह से रीसेट टाइप कर लीजिएगा जैसा मैंने टाइप किया है एज ए टी टाइप कर लीजिएगा। इसके बाद आपको इंटर कर देना है। इंटर करते हैं यह कमांड रन हो जाएगा। रन होने के बाद यहाँ पे सक्सेसफुल रीसेट लिखा हुआ आ जाएगा। अब आपको क्या करना है, इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर देना है। क्लोज करने के बाद आपको क्या करना है, सिस्टम को रीस्टार्ट कर लेना है। यहाँ से आप जरूर सिस्टम को रीस्टार्ट कर लीजिएगा।
रीस्टार्ट होने के बाद अब आप चेक कर लीजिएगा आपके केस में प्रॉब्लम सॉल्व हुआ या नहीं। यदि प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो ओके है, यदि फिर भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे स्टार्ट पे राइट क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको सेटिंग दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे लेफ्ट साइड में नेटवर्क का इंटरनेट दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको सबसे नीचे दिख जाएगा एडवांस नेटवर्क सेटिंग, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा नेटवर्क रीसेट, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑप्शन दिख जाएगा नेटवर्क रीसेट, इसके आगे रीसेट नाउ लिखा होगा तो आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे यस पे क्लिक कर देना है। यस पे क्लिक करते हैं ये रीसेट होना शुरू हो जाएगा। रीसेट कंप्लीट होने के बाद इस तरह से मैसेज आ जाएगा, यानी आपको इसको रीबूट करना कंपलसरी है। यदि आप इसको रीस्टार्ट नहीं करेंगे तो फाइव मिनट के बाद ऑटोमेटिक ये रीस्टार्ट हो जाएगा। इसीलिए आपको क्या करना है, इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर देना है। इसके बाद इसको यहाँ से क्लोज कर देना है। क्लोज करने के बाद यहाँ से आपको सिस्टम को जरूर रीस्टार्ट कर लेना है। यहाँ से मैं रीस्टार्ट कर देता हूँ। आप भी अपने केस में जरूर सिस्टम को रीस्टार्ट कर लीजिएगा। यदि आप नहीं भी करेंगे तो फाइव मिनट के बाद ऑटोमेटिक सिस्टम को रीस्टार्ट कर देगा। रीस्टार्ट होने के बाद अब आप यहाँ पे चेक कर लीजिएगा आपके केस में यहाँ पे वाईफाई चल जाएगा या नहीं, तो जो भी लैन का प्रॉब्लम होगा, जो भी एडेप्टर का नेटवर्क का प्रॉब्लम होगा, वो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। अब आप यहाँ से चेक कर सकते हैं आपका जो भी नेटवर्क एडेप्टर से रिलेटेड इश्यू होगा सारा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। और प्लीज़ गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.